नमस्कार दोस्के एक बार फिरो मारी यूटुब चैनल में आप लोगों का हर दिख स्वागत्य लेट अफ्टर टेर निकल गया है कि फिट्मेंट प्रेक्टर पर आ गई है नई अपडेट जाने कब तक बढ़ेगी करमचारियों की सेलरी तो दोस्तों हम आपको सब डिटेल में बताएंगे कि क्या नई अपडेट निकल कर आई है अगर आप हमारे चैनल पर पास टाइम जिट कर रहे तो चैनल को लाइक कर साथ ही साथ वेला इकन को भी बजा दीजिए ताकि गुर्मेंट या पैंशन से समन्दी जितने बिन्यू जाते हैं उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंद पोस्त के तो करते हैं वीडियो को आफटार्ड मिना किसी देरी के दोस्तों केंद्रे करमचारियों के बढ़े हुए डिये को देने पर मंझूरी दे दी है डिये हाई के साथ पिटमेंट फैकर पर कोई जनकारी नहीं दी गई है तका मैं बिजनसं में प्रकासित कबर के अनुसर! साल 2022 में फिटमेंट में इजाफ़ा नहीं होगा सरकार फिलाल फिटमेंट फैक्टर बढ़ाने के पक्स में नहीं है कोविड और मामारी के चलते फिलाल अत्रीक द्वीतिय बोज नहीं बढ़ाया जा सकता सुत्रों का कहना है कि फिटमेंट फैक्टर पर अगले वेतन आयोग तक कोई फैसला नहीं होगा सरकार की कोशिश है कि कोई ऐसा फोर्मूला बनाए जिससे समय समय पर सैलरी में इजफ़ा होता रहे दोस्तों आपको बता दे कि केंदर सरकार की करमचारी के लिए फिटमेंट फैक्टर काफी एहम है इसके अधार पर तैह होगा कि करमचारी की नि एकंदर सेलरी में ढ़ी घुना बढ़ जाएगी दोस्तों साइंड पर कैमिशन कि सेपारेस की अनुसार फिलाल फिटमेंट फैक्टर दो तश्मिलोग फैक्टर दो 1.50 एकंदरी कार्यों एकंदर के बैसिक सैलरी को फिटमेंट फैक्टर दो 2.50 साथ से गुना करके तैपकि दिलिजेहें जवारत.